तो ये बिल्कुल बात सच होगी कि अगली सेंचुरी Bharat की या ग्लोबल साउथ की सेंचुरी होगी।
कि India ने चाइना को मात दे दी है। तो एक महाज पर मात नहीं दी, बल्कि G20 के इस प्लेटफॉर्म पर कई एक महाजों पर लगता है कि उसने यानी कि चाइना को जो है वो ठंड माहौल हो गया है।
कि Modi जी ने चाइना को गिरेबान से पकड़ लिया, इसमें कोई शक नहीं है। वो किस तरह पकड़ा है मैं ये बताना चाहूंगा
कि ये shipping and rail corridor India की चाइना को शतरंज की बाजी पर एक बहुत बड़ी मात है।
जो उन्होंने सबसे ज्यादा जो धचका दिया है चाइना को, वो BRI, Belt and Road Initiative, CPEC, जो Pakistan के हवाले से, उसको धचका सबसे बड़ा दिया गया है।
हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।
कि Modi जी ने चाइना को गिरेबान से पकड़ लिया, इसमें कोई शक नहीं है। वो किस तरह पकड़ा है मैं ये बताना चाहूंगा। ब्रिक्स के जरिए, ब्रिक्स की एक्सपेंशन के चक्कर में थे चाइना वाले, वो चाहते थे कि इसके जरिए अपनी, अपने असर और रसूख को बढ़ाएं। तो G20 में जिस तरीके से अफ्रीकन यूनियन को उन्होंने मेंबरशिप दी है और अफ्रीका से उन्होंने वो, मेरा मकसद उनका रास्ता बंद कर दिया। तकरीबन अफ्रीकन यूनियन में तो बहुत ज्यादा ममालिक आते हैं। पहली बात तो ये अर्ज करूंगा। दूसरी बात ये है कि जो उन्होंने सबसे ज्यादा जो धचका दिया है चाइना को, वो BRI, Belt and Road Initiative, CPEC, जो Pakistan के हवाले से, उसको धचका सबसे बड़ा दिया गया है। जो एक प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस किया गया है, लॉन्च किया गया है, शिपिंग और ट्रेन का प्रोजेक्ट, वो BRI इनिशिएटिव से बहुत बड़ा है। और जो मैं पहले BRI, CPEC और इन चीजों के हवाले से बात करना चाहूंगा, वो क्योंकि वो चल रहा था पहले और दुनिया बेजार है। इस वक्त उसके बारे में ये सोचा जाता है, सोचा जा रहा है कि डेवलपिंग कंट्री, कंट्रीज के लिए डेट ट्रैप है वो, और मैं उस पर एग्री भी करूंगा किसी हद तक। Pakistan को आज तक जो भी कर्जे दिए गए हैं Bharat की तरफ से, चाइना की तरफ से, वो कभी डिस्क्लोज ही नहीं किए जाते कि उनका इंटरेस्ट रेट क्या है। दूसरा उसकी सबसे बड़ी मिसाल है कि चाइना की दोस्ती से श्रीलंका बैंकरप्ट हो चुका है। तीसरी बात यह कहूंगा, इटली जो है वो इससे BRI से निकलता नजर आ रहा है। और उस दूसरी तरफ जो इन्होंने प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस कराया है उसके बारे में मैं बताना चाहूंगा कि उसके जो मेन किरदार कौन कौन से हैं। एक तो सऊदी अरेबिया है, UAE है और इसराइल है और Bharat है। मैं इन चीजों को, अमेरिका साथ है, अमेरिका की सपोर्ट हासिल है। अब मैं इनको किस तरीके से डिफाइन करना चाहूंगा, डिफाइन ये करूंगा कि ऑयल रिच कंट्रीज है। सऊदी अरेबिया, जब रशिया के ऊपर एम्बार्गो लगाया गया था और दुनिया का जो इस रशिया का तेल नहीं बिक रहा था, सबसे ज्यादा उस इकानमी का फायदा किसने उठाया? सऊदी अरेबिया ने उठाया। तो कैश रिच कंट्री है। दूसरा फायदा कुवैत ने उठाया था। जब कैश रिच कंट्री सामने आए, ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री साथ हों, इसराइल जो कि टेक्नोलॉजी के लिहाज से दुनिया में अपना लोहा मनवा चुका है, जितने जो IT के, टेक के जितने भी स्टार्टअप होते हैं वो इसराइल से शुरू होते हैं। दूसरी टेक्नोलॉजी जो है वो अमेरिका के पास है, Bharat के पास यूथ है और IT में मोनोपोली है उनकी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। ये सारी चीजें जब सामने आएंगी तो चाइना किस तरह मुकाबला कर सकेगा, दुनिया किस तरह इसको रोकेगी आगे, इस तरक्की को अगर आगे निकल के जाते हैं। ग्लोबल साउथ का Modi जी ने नारा लगाया, ग्लोबल साउथ का टोटल इस वक्त वेस्टर्न सिविलाइजेशन चाहती थी कि इसको यूक्रेन के, इसको G20 को मोड़ तोड़ के यूक्रेन की तरफ ले जाए, लेकिन फाइनल स्टेटमेंट में अंदर यूक्रेन का नाम नहीं लिया गया और वहां पे सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ। Modi साहब जो इसकी टोन सेट करके आए थे जकार्ता में कि कोविड नाइन्टीन के बाद अगला न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो ग्लोबल साउथ का होगा, अगली सेंचुरी एशिया की है, तो उन्होंने उस पर अपना साबित कदम रहे हैं। मैं समझता हूं कि जिस तरीके से उन्होंने चाइना को घेरा डाल लिया है, चाइना का वहां से निकलना मुश्किल है। चाइना की इकानमी इस वक्त वैसे ही स्लगिश है। कोविड नाइन्टीन के बाद आरजू उनका सप्लाई चेन रिस्टोर हो ही नहीं सका। इस वक्त दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनी जो है वहां से निकल कर या तो वियतनाम, मलेशिया, बांग्लादेश और वो Bharat में आ रही है। तो उन वो परेशान है चाइना, वैसे भी रियल एस्टेट की मार्केट उनकी डाउन है, फाइनेंशियल क्राइसिस है वो। और मैं समझता हूं कि अगर इसमें मोमेंटम जो है इस वक्त जो Modi जी ने जो अपने प्लान इंट्रोड्यूस कराए, जो G20 की लीडरशिप है, जिस तरीके से पूरे साल से Modi जी इस पे अपनी डिप्लोमेसी पे काम कर रहे हैं, अगर इसमें मोमेंट, मोमेंटम कायम रखा उन्होंने तो ये बिल्कुल बात सच होगी कि अगली सेंचुरी Bharat की या ग्लोबल साउथ की सेंचुरी होगी। उसके बाद।
कि India ने चाइना को मात दे दी है। तो एक महाज पर मात नहीं दी, बल्कि G20 के इस प्लेटफॉर्म पर कई एक महाजों पर लगता है कि उसने यानी कि चाइना को जो है वो ठंड माहौल हो गया है। प्रेसिडेंट Joe Biden और प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi के बीच साइडलाइन मीटिंग होगी तो उसमें shipping and rail corridor announce किया जाएगा ऑफिशियली, लेकिन चंद घंटों के अंदर ही इसकी तमाम डिटेल्स सामने आ गई हैं। मैं ये समझती हूँ कि ये shipping and rail corridor India की चाइना को शतरंज की बाजी पर एक बहुत बड़ी मात है। ये shipping and rail corridor India को गल्फ कंट्रीज, अरब कंट्रीज से लेकर यूरोप तक बराह रास्त ट्रेड के लिए ऐसे मिला देगा कि फिर आप देखेंगे कि अभी India की जिस ट्रेड की गूंज दूर दूर तक है वो कहाँ पर पहुंचे।
Since we lost.